अगर हम लोग transmission टावर को देखें तो transmission टावर का काम होता है कि insulator के थ्रू इन कंडक्टर्स को होल्ड आउट करना। ना यहाँ पे ये टावर होता है and these are insulator string, और ये जो ग्रीन कलर की लाइन देख रहे हो this is basically the conductor. Now अगर हम इस पर्टिकुलर पोर्शन को थोड़ा सा जूम आउट करके देखें तो ये हमें कुछ इस तरीके का दिखेगा। ना यहाँ पे ये जो पर्पल कलर का देख रहे हो this is your support structure, और यहाँ पे ये है insulator डिस्क, ठीक है। एक दो तीन डिस्क का मैंने इस्तेमाल करा है। ये हो गए आपके मेटल स्ट्रिंग या कह सकते हो मेटल पिन हो गई, ठीक है, जिनसे ये insulator जो होते हैं ये, ये एक कह सकते हो अटैच होते हैं या सीरीज में कनेक्टेड होते हैं, ठीक। नाउ ये जो ग्रीन कलर का डॉट देख रहे हो ये कंडक्टर को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो पहले मैंने आपको सेटअप पूरा दिखा दे रहा हूँ क्या है सेटअप हमारा, ठीक है। अब ऐसे केस में अगर इस कंडक्टर का वोल्टेज वी है तो इन insulator स्ट्रिंग्स के अक्रॉस वी वोल्टेज डिस्ट्रीब्यूट होगा, और ये हम लोगों ने ऑलरेडी Power System में जानते हैं कि जितना ज़्यादा वोल्टेज होगा उतनी ज़्यादा हम पोर्सलिन की डिस्क यूज़ करते हैं। एक डिस्क जो होती है जनरली वो ग्यारह केवी के लिए होती है। नाउ अगर हमारा इस कंडक्टर का वोल्टेज है वी, तो ये पूरा वोल्टेज जो है ये इन insulator स्ट्रिंग के अक्रॉस डिस्ट्रीब्यूट होगा इस तरीके से, ठीक है। नाउ अब ये जो वोल्टेज डिस्ट्रीब्यूशन है, ये जो insulator के स्ट्रिंग के अक्रॉस होगा, ये किस तरह से होगा, क्या ये वोल्टेज इक्वली डिस्ट्रीब्यूट होगा या अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन होगा, इन सब की हम लोग चर्चा करते हैं वाया string efficiency. तो आज हम लोग डिस्कस करेंगे string efficiency क्या होती है और कैसे ये string efficiency की इंपॉर्टेंट पैरामीटर है जब भी हम insulator स्ट्रिंग को डिजाइन करते हैं और जब भी हम टॉवर के अंदर insulator को पुट करते हैं। तो जरा देखते हैं कि string efficiency क्या बताती है और क्या-क्या होता है। सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पे capacitor model of insulator string. Now इसको जरा समझ लें बहुत अच्छे से। तो मान के चलते हैं हमारे पास मेटल स्ट्रक्चर है और ये है हमारे पास insulator स्ट्रिंग। नाउ अगर एक डिस्क को पकड़ते हैं तो एक डिस्क में ऊपर क्या है, मेटल है, नीचे क्या है, मेटल है, और बीच में है insulator. नाउ अब जो नीचे वाला मेटल है ये तुम्हारा जुड़ा हुआ है कंडक्टर से, तो मान के चलते हैं this is your charge conductor positive ले लेते हैं, और ऊपर वाला हमारा ग्राउंड से कनेक्टेड है तो इसको हम निगेटिव की तरह ट्रीट कर लेते हैं। तो दो पॉजिटिव और नेगेटिव अपोजिट चार्ज कंडक्टर्स और बीच में सेपरेटेड बाय insulator, ये बनाएगा तुम्हारा एक कैपेसिटर। तो जो insulator डिस्क होती है ये अपने आप में एक कैपेसिटर का काम करती है, एक कैपेसिटर की तरह बिहेव करती है, and this is known as self capacitance, यानी कि हर एक डिस्क का एक अपना सेल्फ कैपेसिटेंस होगा, ठीक। इसी तरीके से अगर मैं इस डिस्टेंस को देखूं, यानी कि मेटल पिन और टॉवर के स्ट्रक्चर को, जरा इसको जूम आउट करते हैं तो एक तरफ है हमारा मेटल स्ट्रिंग है, यानी कि मेटल पिन्स हैं जिनसे insulator टक है, और दूसरी तरफ हमारा है टॉवर का, तो ये भी मेटल स्ट्रक्चर है, यानी कि एक तरफ मेटल स्ट्रिंग एक तरफ metal structure. Now metal string conductor के अटैच होती है, कंडक्टर से जुड़ी होती है, तो मान के चलते हैं ये एक हायर पोटेंशियल पे है, और यहाँ पे मेटल स्ट्रक्चर तो है, ये मान के चलते हैं लोअर पोटेंशियल। तो दो charge metal structure separated by air insulator. Now यहाँ पे इन दोनों के बीच में क्या है, एयर है, तो air act as an insulator. तो वही सेम चीज, दो metal structure charge oppositely charge and separated by air, और we can say it an insulator. तो ये वर्क करेगी, ये भी एक वर्क करेगी एज अ कैपेसिटर की तरह, ठीक है, समझ में आ रही है। तो ये होता है कैपेसिटर, इसको हम कहते हैं शंट कैपेसिटेंस। शंट क्यों? क्योंकि ये पैरेलल में, यानी कि पैरेलल की तरह वर्क कर रहा है, यानी कि मेटल स्ट्रिंग और हमारे जो टॉवर बॉडी के बीच में जो बन रहा है, ठीक है, this is known as shunt capacitance.
तो बेसिकली अगर हम अगर हम कैपेसिटर मॉडल की बात करते हैं insulator स्ट्रिंग में, तो Power System के अंदर जो टॉवर यूज होते हैं, जो insulator स्ट्रिंग होता है, वहाँ दो कैपेसिटेंस पाए जाते हैं, एक शंट कैपेसिटेंस जो टॉवर और मेटल पिन के बीच में, और दूसरा होता है सेल्फ कैपेसिटेंस जो हर एक insulator डिस्क का अपना कैपेसिटेंस होता है, ठीक है। अच्छा, शंट कैपेसिटेंस को हम लोग ऐसा भी कहते हैं, कहीं कहीं आप न्यूमेरिकल सॉल्व करोगे तो वहाँ शंट कैपेसिटेंस ना लिख के ये लिख देते हैं capacitance between pin and earth. तो इसका भी मतलब यही है भाई, देखो जो पिन, जो ब्लू कलर की लाइन है वो मेटल पिन है, और जो पर्पल कलर की लाइन देख रहे हो this is your metal structure, और मेटल स्ट्रक्चर अल्टीमेटली ग्राउंड से जुड़ा होता है, तो ये एक अर्थ की तरह वर्क करेगा, सही है। तो capacitance between pin and earth, ठीक, तो ये हो गया तुम्हारा, इसको हम कहेंगे शंट कैपेसिटेंस। तो ये बात ध्यान रखना, न्यूमेरिकल सॉल्व करते समय बहुत सारे न्यूमेरिकल में आपको शंट कैपेसिटेंस नहीं लिखा मिलेगा, ठीक, ओके। नाउ अब हम बात करते हैं वोल्टेज डिस्ट्रीब्यूशन की। तो आइडियली क्या होना चाहिए था? आइडियली भाई ये होना चाहिए था कि अगर ये मेटल, ये हमारी insulator स्ट्रिंग है इस तरीके से, और हर एक insulator को अगर मैं सेल्फ कैपेसिटेंस से रिप्लेस कर दूं, इस तरीके का मैंने कैपेसिटर मॉडल बना दिया insulator का, तो अब क्या होगा, अगर वी वोल्टेज अप्लाई करूंगा तो ये वी वोल्टेज इन insulator स्ट्रिंग पे पूरा का पूरा एक तरीके से डिस्ट्रीब्यूट होगा यूनिफॉर्मली। और ऐसे में क्योंकि ये सारे के सारे insulator जो है वो सीरीज में है, यानी कि कैपेसिटर की तरह वर्क करेंगे, और ये सीरीज में क्योंकि कनेक्टेड है तो सेम इनका कैपेसिटेंस भी सेम है, क्योंकि हमने सेम साइज के सेम रेटिंग के insulator लिए। तो ऐसे केस में क्या होगा, सबके अक्रॉस जो वोल्टेज ड्रॉप होगा वो सेम वोल्टेज ड्रॉप होगा। तो मान के चलते हैं टोटल वोल्टेज अगर वी अप्लाई करा था तो V by three, V by three, V by three के हिसाब से ड्रॉप हो जाएगा, ठीक है। नाउ अगर हम वी बाई थ्री जो ऊपर वाला दिख रहा है इसको अगर वी वन ले लें और बीच वाले को वी टू, देन लास्ट वाले को वी थ्री जो कंडक्टर के सबसे करीब है, तो ऐसे केस में हम कह सकते हैं कि V one equal to V two equal to V three, यानी कि तीनों डिस्क के अक्रॉस जो वोल्टेज डेवलप होगा या ड्रॉप होगा वो सबके सब क्या होंगे, बराबर होंगे। तो यहां से निकल के आता है इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वोल्टेज, जो कि एक आइडियल कंडीशन है, यानी कि ऐसा हमें एक डिजायर्ड है जो होना चाहिए, ठीक है। लेकिन अगर हम बात करते हैं प्रैक्टिकली कि आखिर हो क्या रहा है, ये तो आइडियल बता दिया सर आपने, प्रैक्टिकली क्या होता है, तो प्रैक्टिकली भैया केवल ऊपर ये जो मैंने पर्पल कलर का आइडियल में बनाया है ऊपर की तरफ, ये इसको मैं दिखा देता हूँ एक मिनट, हाँ ये जो देख रहे हो ना, this is your cross arm, ये होता है टॉवर का क्रॉस आर्म। तो भाई केवल क्रॉस आर्म थोड़ी होता है, पड़ोस का टॉवर स्ट्रक्चर भी तो होता है। तो भाई यहाँ पे केवल क्रॉस आर्म नहीं होगा, पड़ोस का टॉवर स्ट्रक्चर भी आ जाएगा ना। ये जो तुमने देख रहे हो ना ये वाली लाइन, ये this is your tower structure, tower structure भाई टॉवर अभी मैंने बताया था ना इस तरीके का होता है। तो ये हो गया क्रॉस आर्म, ये वाला this is your cross arm and this is your tower structure, ठीक है। बहुत सारे लोगों को नहीं पता होता इसलिए बता दिया, ठीक है, ये हो गया ना। अब यहाँ पे क्योंकि टॉवर स्ट्रक्चर भी है तो दो कैपेसिटेंस आ जाएंगे, एक आएंगे हर insulator का अपना सेल्फ कैपेसिटेंस जो कि हम मार्क कर लेते हैं सी के रूप में, और एक आएगा जो टॉवर और पिन के बीच में बनेगा जिसको हम कहेंगे शंट कैपेसिटेंस, सी एस से इसको रिप्रेजेंट कर लेते हैं, ठीक है। अब होगा क्या भाई, जब दो कैपेसिटेंस हैं और दोनों के दोनों पैरेलल में हैं, दो मतलब तीन है, सी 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 और C S C S C S, तो अब क्या है हर पॉइंट पे हर जंक्शन पे हमें दो कैपेसिटेंस में डिवाइड हो रहा है। तो ऐसे में जो करंट फ्लो करेगा, charging current because of these capacitor conductor से, वो भी अगर वी वोल्टेज अप्लाई करते हैं तो इस वी वोल्टेज को जब तुम इन सिस्टम पे डिस्ट्रीब्यूट करने की कोशिश करोगे तो जो करंट होगा वो अपने आप को इस तरीके से डिस्ट्रीब्यूट कर लेगा, यानी कि केवल एक सिंगल करंट सीरीज में सी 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 तक नहीं जाएगा, सीरीज मतलब सेल्फ कैपेसिटेंस में फ्लो नहीं करेगा, बल्कि शंट कैपेसिटेंस लगे होने के कारण ये अपने आप को डिस्ट्रीब्यूट कर लेगा I one, I two and I three में। तो जब current I one, I two, I three में डिस्ट्रीब्यूट करेगा तो जो करंट सीरीज में जा रहा था वो भी आई ना रह के I three, I two, I one में कन्वर्ट हो जाएगा। बात समझ में आ रही, क्लियर हो रहा है यहाँ पे। देखो यहाँ पे कोई शंट नहीं था, यानी कि यहाँ पे कोई डिवीजन नहीं था, जैसे ये मैंने डिवीजन बना दिया। अब डिवीजन नहीं था तो सारा करंट सीरीज में जा रहा था, तो करंट की वैल्यू आई, आई और आई रखी। लेकिन अब क्योंकि यहाँ डिवीजन है, फॉर एग्जाम्पल अगर मैं इसे जंक्शन बना दूँ तो this is your C junction, B junction and A junction. तो अगर इन सारे जंक्शन को बना देते हैं तो ए जंक्शन पे करंट क्या होगा, दो पार्ट्स में डिवाइड हो रहा है। ऐसी बी जंक्शन पे क्या हो रहा है, करंट दो पार्ट्स में डिवाइड हो रहा है। ऐसी सी जंक्शन में दो पार्ट्स में करंट डिवाइड हो रहा है। अब क्योंकि करंट डिवाइड हो रहा है तो मान के चलते हैं यहाँ पे बहुत हाई करंट फ्लो करना शुरू करा, लेकिन अब क्या होगा, जैसे ही वो डिवाइड होता जाएगा तो आई थ्री करंट जो होगा वो सबसे ज्यादा करंट था, देन यहाँ से कुछ करंट उसका हट गया, बचा हुआ करंट आई टू पे आया, आई टू में से कुछ करंट भाग हो गया तो बचा हुआ करंट आई वन पे जाएगा और फिर ये करंट आई वन डैश के रूप में या स्मॉल आई के रूप में रिमूव हो जाएगा। सो दिस इज द, uh, कह सकते हैं हम shunt capacitance and self capacitance model. Now अब यहाँ पे एक बड़ी इंटरेस्टिंग चीज देख लेते हैं। ऐसे केस में अगर वोल्टेज ड्रॉप की बात करें तो वो होगा V one, V two, V three, लेकिन अब की लेफ्ट साइड यानी कि आइडियल केस की तरह V one, V two, V three बराबर नहीं होंगे बल्कि अनइक्वल होंगे। उसके पीछे रीजन क्या है? रीजन ये है क्योंकि करंट का जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो भी अब इक्वल नहीं है। देखो यहाँ पे V one, V two, V three ये सब के सब इक्वल क्यों थे? क्योंकि यहाँ पे सेम करंट सबके अंदर से फ्लो कर रहा था और सेम कैपेसिटेंस था, तो इसीलिए वोल्टेज ड्रॉप भी सेम हो गया। लेकिन यहाँ पे देख सकते हो करंट का डिस्ट्रीब्यूशन अलग हो गया, यहाँ आई थ्री है, यहाँ आई टू है, यहाँ आई वन है, तो I one, I two, I three है, तो उसी के according V one, V two, V three voltage distribution होगा। तो these are unequal voltage distribution. So this is your unequal voltage distribution. यानी कि अगर हम बात करते हैं ओवरऑल मोटे मोटे तौर पर, अगर इस स्लाइड को मैं एक लाइन में कम, अ, कंप्लीट करूं तो जब हम आइडियल केस की बात करते हैं, यानी कि जब हम बात करते हैं केवल insulator के सेल्फ कैपेसिटेंस की, तो वहां पे वोल्टेज का डिस्ट्रीब्यूशन इक्वल होता है। लेकिन जैसे ही हम टॉवर को कंसीडर करते हैं, टॉवर के पार्ट को भी, तो ऐसे केस में सेल्फ के अलावा एक शंट कैपेसिटेंस भी आ जाता है। ना ये जो शंट कैपेसिटेंस है इसकी वजह से वोल्टेज का डिस्ट्रीब्यूशन जो होता है वो अनइक्वल हो जाता है। So that is the whole case. Now अब इस अनइक्वल वोल्टेज डिस्ट्रीब्यूशन को ही एनालाइज करा जाता है with the help of string efficiency. तो अब हम लोग string efficiency पे आ जाते हैं। तो string efficiency बेसिकली क्या कहती है कि अगर मान के चलते हैं हमारे पास ये तीन insulator का सिस्टम है जिसमें तीन सेल्फ कैपेसिटेंस हैं और तीन हमारे यहाँ पे शंट कैपेसिटेंस है and V one, V two, V three voltage distribution है। तो ऐसे केस में क्या होगा, ये जो अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन है वोल्टेज का, इसको हम एक्सप्रेस करेंगे in terms of string efficiency. ठीक, अब अगर फॉर्मूले की बात कर लेते हैं तो string efficiency का फॉर्मूला होता है वोल्टेज अक्रॉस द स्ट्रिंग, यानी कि टोटल वोल्टेज जो हमने स्ट्रिंग के अक्रॉस लगाया है divide by N into voltage across disc nearest to the conductor. बड़ा इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है। तो पहले तो समझ लो वोल्टेज अक्रॉस द स्ट्रिंग यानी टोटल वोल्टेज वी जो हमने अप्लाई करा है divide by N into voltage across disc nearest to conductor, यानी कि ये जो disc nearest to the conductor, now this one is the, ये वो वाली डिस्क है जो बिल्कुल कंडक्टर के नजदीक है, ठीक है। तो कंडक्टर के बिल्कुल नजदीक वाली डिस्क के अक्रॉस जो वोल्टेज है यानी कि वी थ्री की बात हो रही है। और एन क्या है यहाँ पे, एन है तुम्हारा number of disc, number of disc कितनी हम इस्तेमाल कर रहे हैं, ठीक है, क्लियर हो गया ना। यहाँ पे हम इसको थोड़ा सा और सॉल्व करके लिख सकते हैं, ये हो गया हमारे पास फाइनल फॉर्मूला, ठीक। तो यहाँ पे वी क्या है, वी फेज वोल्टेज है, ध्यान रखना this is your phase voltage, line voltage मत ले लेना। अगर कहीं पे 11 केवी दे रखा है तो ये लाइन वोल्टेज है, इसे आप क्या करोगे, इसे आप फेज वोल्टेज में कन्वर्ट करोगे, ठीक है, क्लियर हो रहा है, तब यहाँ पे अप्लाई करोगे। तो वी फेज वोल्टेज हो गया, total phase voltage, N number of string disc in the string, यानी कि स्ट्रिंग के अंदर कितने insulator या कितनी डिस्क का इस्तेमाल कर रहे हो, ठीक है। अब वी थ्री क्या है, ये बात ध्यान रखना, एक मिनट रुको, वी थ्री क्या चीज़ है, वी थ्री क्या है, वी थ्री और जैसा कि यहाँ लिखा था voltage across disc nearest to the conductor, तो कंडक्टर के सबसे पास वाली डिस्क ये है, इसके अक्रॉस वोल्टेज वी थ्री है, तो यहाँ पे आ गया आपका V three, so this is your V three voltage हो गया, ठीक है, क्लियर हो गया। तो capital V divide by N into V three. ना अब अगर मान के चलते हैं ऊपर वाले जो वोल्टेज है वी, इसे अगर मैं क्या करूं, इसे अगर मैं वी वन की तरह ट्रीट कर देता हूं, तो वी टू जो होगा वो होगा V one one plus K and V three जो होगा वो होगा one plus three K plus K square times V one. समझ में आ रहा है? तो ये तीनों वोल्टेज यानी कि इस वी वन, वी टू और वी थ्री को मैंने रिप्रेजेंट कर दिया है इन टर्म्स ऑफ वी वन, ठीक है, वी वन और के की फॉर्म में ना। अब ये के क्या है, तो बेसिकली के होता है रेशियो होता है, ठीक है। के क्या होता है, के होता है रेशियो, कौन सा ratio, C S divide by C, यानी कि शंट कैपेसिटेंस, बहुत इंपॉर्टेंट है ये शंट। कई बार हम लोग इसी में इतने इजी इस पे न्यूमेरिकल आता है लेकिन हम लोग उसको गलत कर देते हैं, क्यों? क्योंकि या तो हमें के की वैल्यू नहीं पता होती या इन तीन वोल्टेज की वैल्यू को मिस कर देते हैं। तो इसके ऊपर अगर कभी भी न्यूमेरिकल आएगा, सिंपलेस्ट से सिंपलेस्ट न्यूमेरिकल आते हैं और ये ईजी हम इस तीन फॉर्मूले का, यानी कि एक फॉर्मूला ये, इन तीन की कैलकुलेशन से सॉल्व कर सकते हैं। तो के क्या है यहाँ पे, सी एस, सी एस क्या है, शंट कैपेसिटेंस है, यानी कि वो कैपेसिटेंस जो अर्थ और पिन के बीच में क्रिएट हुआ है, and C is the self capacitance, इनका रेशियो, ठीक है। तो self capacitance, shunt capacitance divide by self capacitance, इसका जो रेशियो होता है इसको हम लोग कैसे रिप्रेजेंट करते हैं। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं। और ना टोटल वी क्या होता है, total V equal to V one plus V two plus V three ही होगा। भाई सीधी सी बात है, ये जो वी वोल्टेज है, जो फेज वोल्टेज है, जो टोटल अप्लाई करा हमने कंडक्टर का, वो अपने आप को V one plus V two plus V three की फॉर्म में डिस्ट्रीब्यूट कर रहा है। So this is the just the sum, clear हो गया यहाँ पे। तो this is your complete formula of string efficiency, यानी कि अगर string efficiency पे फॉर्मूले बेस्ड क्वेश्चन आएगा तो ये जो स्क्रीन तुम्हें दिख रही है इसको थोड़ा सा साफ कर देता हूँ, इस स्क्रीन के अलावा और कोई स्क्रीन तुम्हें तैयार करने की जरूरत नहीं है। यहाँ पे सारे फॉर्मूले वो कवर हो गए हैं, डायरेक्ट क्वेश्चन यहाँ से सॉल्व हो जाएंगे, ठीक है, क्लियर हो गया। नाउ अब हम बात करते हैं इंपॉर्टेंट ऑब्जर्वेशन की। नाउ यहाँ पे मैंने इस पूरे, आप देखते हैं इनमें से कितनी ऑब्जर्वेशन तुमने की है अब तक, यहाँ पे मैंने पांच ऑब्जर्वेशन किए, एक एक करके डिस्कस करेंगे और देखेंगे string efficiency के बिल्कुल कोर कॉन्सेप्ट को थोड़ा सा और डीप में समझेंगे। तो सबसे पहले हमने क्या देखा, हमने देखा कि V1 और V2 और V3 अगर ये तीनों के तीनों वोल्टेज बराबर हो गए तो ऐसे में क्या होगा, जो string efficiency होगी वो क्या होगी, 100% हो जाएगी। यानी कि अगर जो insulator की डिस्क ले रहे हो उन डिस्क में सेम वोल्टेज अगर डिस्ट्रीब्यूट हो गया तो ऐसे केस में string efficiency 100% आती है। तो जो मैंने पीछे भी एक आइडियल केस लिया था, इधर प्रैक्टिकल लिया था, तो आइडियल केस की अगर हम string efficiency निकालेंगे तो वो निकल के आएगी 100%। जनरली जब हम लोग डीसी देते हैं तो उस केस में क्लोज टू आइडियल यानी कि 100% string efficiency हमें देखने को मिल जाती है, क्योंकि उस केस में शंट कैपेसिटेंस लगभग लगभग सिस्टम से गायब हो जाता है। ठीक है, नाउ यहाँ पे अगर हम बात करते हैं तो स्टेटमेंट क्या निकल के आया कि भाई आइडियल तो चलो मुश्किल है, लेकिन अगर जितना ज़्यादा यूनिफॉर्मिटी होगी वोल्टेज की डिस्ट्रीब्यूशन में उतना ज़्यादा string efficiency हमें देखने को मिलेगी। तो जैसे अगर आइडियली बात करी जाए तो V1 equal to V2 equal to V3, practically अगर बात करी जाए यानी कि आइडियल तो बन नहीं सकते, लेकिन प्रैक्टिकल का मतलब क्या है कि V1 close to होना चाहिए V2 के और क्लोज टू होना चाहिए V3 के, यानी कि जितना ज़्यादा ये क्लोज होंगे, जितना क्लोज डिस्ट्रीब्यूशन होगा उतनी ज़्यादा string efficiency हमें ज़्यादा देखने को मिलेगी। एक एग्जाम्पल समझते हैं। तो मान के चलते हैं मेरे पास एक insulator स्ट्रिंग है, नाउ पिचहत्तर किलो वोल्ट मुझे डिस्ट्रीब्यूट करना है। अब अगर 75 किलो वोल्ट इन तीन डिस्क के अक्रॉस मैंने इस तरीके से पांच पांच के डिफरेंस से डिस्ट्रीब्यूट करा, 20, 25 और 30, तो ऐसे केस में एक तो ये केस हो गया। दूसरा एक और केस ले लेते हैं, सेम हमारे पास insulator स्ट्रिंग है, लेकिन अब की हमने इस 75 किलो वोल्ट को डिस्ट्रीब्यूट करा 10-10 के डिफरेंस से। तो दो केस ले रहे हैं, एक केस में 75 किलो वोल्ट 5-5 के डिफरेंस पे डिस्ट्रीब्यूट करा है insulator के अक्रॉस, और एक बार हमने 10-10 के 15, 25 और 35। ठीक है ना, अब जरा देखते हैं, एक, एक इंटरेस्टिंग सा फैक्ट निकल के आएगा। string efficiency निकालते हैं। पहले वाले केस में निकालोगे तो टोटल वोल्टेज 75 kilo volt divide by number of disc कितनी, 3 यूज करी है हमने यहाँ पे, 3 आ गया, और इनटू लास्ट वाली डिस्क यानी कंडक्टर के जो नियरेस्ट डिस्क है उसके अक्रॉस वोल्टेज, तो 30 किलो वोल्ट है यहाँ पे, 30 हमने लिख दिया। तो अगर इसकी string efficiency निकालेंगे तो निकल के आई 83.3%, यानी कि अगर 5 किलो वोल्ट के डिफरेंस पे अगर insulator में हम लोगों ने वोल्टेज का डिस्ट्रीब्यूशन करा है तो 83.3% की एफिशिएंसी मुझे मिल गई इस केस में। ना अब देखते हैं 10 के अगर डिफरेंस से कराए तो कितनी मिलेगी। तो अब यहाँ पे सेम string efficiency का फॉर्मूला लगा दो, तो टोटल वोल्टेज 75 KV divide by number of string 3, insulator कितने यूज करें 3 हो गए, और नियरेस्ट वाले का 35 है तो 35 लिख दिया, सॉल्व करा तो निकल के आया जस्ट 71.4%। समझ में आ रही बात है कितना इंपॉर्टेंट ऑब्जर्वेशन है ये। ठीक है, तो ये ऑब्जर्वेशन क्या दिखा रहा है, ये दिखा रहा है, देखो यार तुम अगर string efficiency पे कोई भी लेक्चर पढ़ोगे, कोई भी बुक पढ़ोगे, तो वहां पे तुम्हें क्या होगा, न्यूमेरिकल दे रखे होंगे, टॉपिक दे रखा होगा, थ्योरी दे रखी होगी, लेकिन कभी भी न्यूमेरिकल की एनालिसिस नहीं दे रखी होगी। तो यहाँ पे मैं आपके लिए न्यूमेरिकल नहीं लेकिन न्यूमेरिकल की एनालिसिस कर रहा हूँ, जो कि बहुत ही ज़्यादा कीन ऑब्जर्वेशन है, प्लस साथ ही साथ ये आपके आपके नॉलेज को बढ़ाएगी string efficiency, यानी कि जो तुम अब तक देखते आए हो, पढ़ते आए हो, उसकी गहराइयां तुम्हें समझ में आएंगी, उसकी बारीकियां समझाना, यही हमारा काम है, बिल्कुल डीप इनसाइड आपको डिलीवर करना। क्लियर हो गया यहाँ पे? तो I hope आपको पसंद आ रहा होगा। तो यहाँ पे देख सकते हो बड़ा इंपॉर्टेंट डिफरेंस देखने को मिला कि अगर हमने थोड़ा थोड़ा मतलब इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन करा जरा सा डिफरेंस के साथ तो ज़्यादा string efficiency मिली, जहां पे हमने ज़्यादा डिस्ट्रीब्यूशन कर दिया, अनइवन डिस्ट्रीब्यूशन ज़्यादा हो गया, वहां पे string efficiency डाउन हो गई। Now next observation की बात कर लेते हैं। दूसरा observation, string efficiency inversely proportional to number of disc N. इसका क्या मतलब हुआ? इसका सिंपल सा मतलब हुआ जितनी ज़्यादा नंबर ऑफ डिस्क का इस्तेमाल करोगे स्ट्रिंग में उतनी ज़्यादा नॉन यूनिफॉर्मिटी देखने को मिलेगी, यानी कि उतनी कम string efficiency देखने को मिलेगी। फॉर एग्जांपल मान के चलते हैं एक insulator स्ट्रिंग है जिसके अंदर पांच insulator का इस्तेमाल करा है और दूसरे में हमने तीन ही किया है, तो ऐसे केस में जो पहला वाला केस है इसकी, जो दूसरा वाला केस है इसकी string efficiency ज़्यादा होगी और पहले वाले की string efficiency कम होगी। बात समझ में आ रही है? तो ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि पहले वाले केस में नंबर ऑफ डिस्क ज़्यादा है और string efficiency inversely proportional to number of disc है, तो ऐसे में ज़्यादा वोल्टेज अनइवन डिस्ट्रीब्यूशन होगा। तीसरा ऑब्जर्वेशन, तीसरे की अगर बात कर लेते हैं तो भाई string efficiency inversely proportional to V three था, यानी कि voltage across the disc nearest to conductor, याद है? तो this is your V three. Now अगर वी थ्री को हमने पीछे फॉर्मूला निकाला था तो वी थ्री को हम क्या लिख सकते हैं? वी थ्री को हम लिख सकते हैं यहाँ पे V one into one plus three K plus K square, क्योंकि प्रोपोर्शनैलिटी है तो वी वन को गायब कर देते हैं पिक्चर से, तो प्रोपोर्शनैलिटी में यहाँ पे ये निकल के आ गया, यानी कि one plus three K plus K square inversely proportional, ठीक है। नाउ यहाँ पे मेरा कहने का मतलब क्या है, ओवरऑल इस कहने का मतलब है कि अल्टीमेटली यहाँ पे string efficiency इनवर्सली प्रोपोर्शनल है के के, ठीक है। तो string efficiency जो है वो मेनली मेजॉरिटी में के के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, यानी कि क्या हुआ, अगर हम क्या करते हैं के की वैल्यू को इंक्रीज करेंगे तो ऐसे केस में string efficiency डाउन हो जाएगी। सीधी सीधी बात है, बिल्कुल सीधी बात कर रहा हूं मैं, ठीक है। तो जितना ज्यादा के की वैल्यू होगी उतनी कम string efficiency होगी। अब के की अगर बात करते हैं तो के की वैल्यू डिपेंड करती है shunt capacitance divide by series capacitance, self capacitance पे। Now shunt capacitance का मतलब हो गया this is your shunt capacitance, हमने बताया था, and this is your self capacitance. तो यानी के किस पे डिपेंड कर रहा है, शंट पे डिपेंड कर रहा है। तो भाई सीधी सी बात है, अगर शंट कैपेसिटेंस ज्यादा होगा तो के की वैल्यू ज्यादा होगी, ठीक है, और अगर शंट कैपेसिटेंस ज्यादा होगा, के की वैल्यू ज्यादा होगी, तो उतनी ही कम string efficiency देखने को मिलेगी। यानी कि ये जो टावर तुमने बनाया था, इसमें insulator तुमने लटकाए थे, तो इनके बीच का जो कैपेसिटेंस है, इस metal pin, this is your metal pin और टावर, इनके बीच का जो कैपेसिटेंस है सी शंट, ये जितना ज्यादा होगा उतना कम string efficiency देखने को मिलेगी, यानी कि उतना ही ज्यादा अनइवन वोल्टेज का अनइवन वोल्टेज डिस्ट्रीब्यूशन होगा। बड़ा इंपॉर्टेंट पार्ट, यानी कि जितना ज़्यादा शंट कैपेसिटेंस उतनी कम string efficiency और उतना ही पुअर वोल्टेज डिस्ट्रीब्यूशन हमें देखने को मिलेगा। क्लियर हो रहा है यहाँ पे? So this is your third point. Now next point की बात कर लेते हैं। चौथा पॉइंट बहुत ही कीमती पॉइंट है, higher the string efficiency better the utilization of conductor insulator. यानी कि string efficiency, देखो बेसिकली string efficiency हमने क्यों डिजाइन करी, क्योंकि हमें दो चीजें पता करनी थी। एक तो वोल्ट, हम चाहते थे कि वोल्टेज का डिस्ट्रीब्यूशन कैसा हो रहा है वो देखना, साथ ही साथ string efficiency ये भी बताती है कि भाई आप insulator का कितना यूटिलाइजेशन कर रहे हो। ठीक है, इसको जरा समझते हैं, बड़ा डीप इनसाइड है, ध्यान समझना। मान के चलते हैं string efficiency हंड्रेड परसेंट है, इसका मतलब वोल्टेज का जो डिस्ट्रीब्यूशन कर रहा है वो भी इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन हो रहा है। तो ऐसे केस में क्या होगा, अगर वी वोल्टेज डिस्ट्रीब्यूट करोगे तो सभी insulator के across same voltage V by five, V by five के हिसाब से, यहाँ पे वी बाई फाइव क्योंकि पाँच है तो सेम वोल्टेज हमें हर insulator के अक्रॉस देखने को मिलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, इक्वली यूटिलाइज हो रहे हैं। यानी कि यहाँ पर insulator जो है वो तुम कैसे लोगे, तो मार्केट से जब इस स्ट्रिंग के लिए insulator खरीदने जाओगे जिसकी string efficiency हंड्रेड परसेंट है, तो यहाँ पे तुम वोल्ट जो insulator खरीदोगे वो इतने ही थिकनेस का खरीदोगे कि वी बाई फाइव के साथ स्टैंड आउट कर सके, यानी कि वी बाई फाइव वोल्टेज के साथ कोई प्रॉब्लम ना हो, insulator ईजिली उसे इंसुलेट कर सके वोल्टेज को। क्लियर हो रहा है यहाँ पे कंडक्टर को। तो हम जो insulator खरीद के लाएंगे छोटा insulator से काम चल जाएगा, क्योंकि वी बाई फाइव से हमें उसे हैंडल करना है। लेकिन अगर हम बात करते हैं string efficiency सेवेंटी वाले सिस्टम की, तो ऐसे केस में वोल्टेज का जो डिस्ट्रीब्यूशन अनइक्वल होगा, तो सेम insulator स्ट्रिंग, लेकिन अब की जो वी वोल्टेज है वो क्या होगा, अनइवन डिस्ट्रीब्यूट होगा, V one, V two, V three, V four, V five. Now ऐसे केस में जो वी वन होगा वो लोएस्ट वोल्टेज फेस करेगा और वी फाइव जो होगा जो कि बिल्कुल नियर है कंडक्टर के, वहां पे मैक्सिमम वोल्टेज हमें फेस करना पड़ेगा। तो ऐसे केस में क्या होगा, जो नीचे वाला है यानी कि जो वी फाइव वाला insulator है, जो insulator क्लोज टू कंडक्टर है, वो ओवर स्ट्रेस हो जाएगा या ओवरलोड है। भाई सीधी सी बात है, नीचे वाले पे ज़्यादा वोल्टेज है और ऊपर वाले पे अनइक्वल मतलब बहुत कम वोल्टेज देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे मान के चलते हैं, एग्जाम्पल के तौर पे ले लेते हैं, यहाँ पे है सिक्सटी किलो वोल्ट हमें फेस करना पड़ा और यहाँ पे हमें मान के चलते हैं थर्टी किलो वोल्ट, समझ में आ रहा है। तो देखो ये क्या है, ये ओवर स्ट्रेस्ड हो गया, यानी कि अगर ये सारे के सारे insulator हमने सेम स्ट्रिंग के लाए होते, सेम रेटिंग के, सॉरी, अगर हम ये सारे insulator यानी कि all insulator are of same rating, बहुत ध्यान से समझना इसको, अगर ये सारे के सारे insulator सेम रेटिंग के हैं तो ऐसे केस में भाई ये insulator की भी रेटिंग है मान के चलते हैं पैंतालीस किलो वोल्ट तक के वोल्टेज को एड्रेस करने की। तो ये वाला जो ऊपर वाला insulator है ये भी पैंतालीस किलो वोल्ट के लिए इसकी ब्रेकडाउन स्ट्रेंथ है और इसकी भी जो है पैंतालीस ब्रेकडाउन स्ट्रेंथ मतलब पैंतालीस ब्रेकडाउन वोल्टेज है और इसका भी पैंतालीस किलो वोल्ट के लिए डिजाइन किया गया है। तो ऐसे केस में जो नीचे वाला insulator है ये तो साठ किलो वोल्ट को डील कर रहा है, यानी कि ओवर स्ट्रेस और ओवरलोड हो चुका है। पैंतालीस के लिए बना था और साठ हम इस पर रेटेड पैंतालीस था और हम यूज कर रहे हैं इसे साठ के लिए।
वहीं पे ऊपर वाला जो है वो भी 45 के लिए बना था, पर उसको हम इस्तेमाल कर रहे हैं केवल 30 के लिए। तो ऊपर वाला जो insulator होगा ये अंडर लोडेड हो जाएगा या कह सकते हो लेस स्ट्रेस रहेगा, यानी कि बना था हायर वोल्टेज के लिए लेकिन इसको हम चला रहे हैं कम वोल्टेज पे। तो ऐसे केस में जो नीचे वाला insulator है ये ओवर यूटिलाइज हो रहा है, मतलब जितना इसको होना चाहिए था उससे ज़्यादा यूटिलाइज कर रहे हैं, और ऊपर वाला जो insulator है यानी कि वी वन वाला, इसको हम इस्तेमाल कर रहे हैं अंडर यूटिलाइज है, मतलब ये यूटिलाइज ही नहीं हो पा रहा है। तो ये दोनों चीज़ें क्या हैं, ये दोनों चीज़ें गलत हैं, रॉन्ग प्रैक्टिसेस हैं। क्योंकि आपने पढ़ा होगा जब भी हम कोई मशीन बनाते हैं, कहीं पे भी कोई रेटिंग करते हैं, तो कोशिश होती है कि हम हमेशा रेटेड कैपेसिटी पे चलाएं, यानी कि ना तो ओवर यूटिलाइज करें ना ही अंडर यूटिलाइज करें। अंडर यूटिलाइज भी अनइकोनॉमिकल है और ओवर यूटिलाइजेशन भी अनइकोनॉमिकल है, क्योंकि वहाँ पे डैमेज होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। समझ में आ रही बात ये? So this is the main difference. यानी कि अब क्या होगा, हमने क्या सीखा कि जितना ज़्यादा string efficiency होगी उतना ज़्यादा इक्वल वोल्टेज डिस्ट्रीब्यूशन होगा, तो insulator जो है वो अच्छे से यूटिलाइज हो पाएंगे। वहीं पे अगर वोल्टेज डिस्ट्रीब्यूशन अनइक्वल हुआ because of low string efficiency, तो ऐसे केस में जो यूटिलाइजेशन है वो क्या होगा, पुअरली यूटिलाइज होंगे, कुछ ओवर हो जाएंगे और कुछ अंडर रह जाएंगे। ना यहीं से ओवर यूटिलाइजेशन से एक बड़ा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट निकल के आता है, बहुत लोग मन में होगा sir insulator puncture, insulator breakdown क्यों नहीं हुआ, उसको जरा देख लेते हैं। तो पांचवा पॉइंट बड़ा ध्यान से समझना, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि भाई यहीं पे सारा खेल है कि भाई string efficiency को हमें सुधार क्यों करना चाहिए, यानी कि इसका सबसे गंदा चेहरा कौन सा है पुअर string efficiency का, उसको समझते हैं। तो मान के चलते हैं वी वोल्टेज अप्लाई करा, अब वी वोल्टेज ये जो शंट कैपेसिटेंस था इसकी वजह से अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन हुआ क्योंकि चार्जिंग करंट फ्लो करने लगी ना, इसकी वजह से क्या हुआ, आई थ्री जो होगा यानी कि जो चार्जिंग करंट सेल्फ कैपेसिटेंस नीचे वाले कैपेसिटर के लिए चल रही होगी वो ज़्यादा हो जाएगी कंपेयर टू द ऊपर वाले की, यानी कि आई वन के मुकाबले आई थ्री बहुत ज़्यादा करंट होगी, ठीक है ना। ऐसे केस में क्या होगा, वोल्टेज ड्रॉप जो होगा वो वी थ्री, वो ऑब्वियस सी बात है बहुत ज़्यादा होगा compare to the V one. ना जितनी पुअर string efficiency उतना ज़्यादा डिफरेंस होगा वी वन और वी थ्री के बीच में। समझ में आ रही बात है, क्लियर हो गया। तो जितना पुअर एफिशिएंसी उतना ज़्यादा आई थ्री और आई वन के बीच में डिफरेंस, उतना ही ज़्यादा voltage drop across lower capacity, lower insulator and upper insulator के बीच में आ गया। ना ऐसे केस में ये, ये क्या हो गया, ये हो गया अनइक्वल वोल्टेज डिस्ट्रीब्यूशन। ना ऐसे केस में वी थ्री की अगर बात करें तो मैक्सिमम वोल्टेज स्ट्रेस हो रहा है उस insulator के अक्रॉस जो कि नियरेस्ट टू द कंडक्टर है, यानी कि ये वाला, ये वाला insulator, इसकी बात कर रहा हूं मैं, ये वाला जो insulator देख रहे हो this is your on the target, यानी कि यहाँ पे मैक्सिमम वोल्टेज वी थ्री बहुत तगड़ा वोल्टेज अप्लाई हो रहा है। अब ऐसे केस में क्या होगा, ऐसे केस में बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि जो नीचे वाला वोल्टेज है अगर ये बहुत ज़्यादा अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन हुआ जैसा पुराना केस था, तो भाई insulator खरीद के लाए थे हम 45 किलो वोल्ट तक के वोल्टेज को बियर करने के लिए, लेकिन यहाँ पे जो अनइक्वल वोल्टेज डिस्ट्रीब्यूशन की वजह से देखो अगर हम देखें इवनली डिस्ट्रीब्यूट अगर करते string efficiency 100% होती तो ये 35 के अप्रॉक्स तीनों के अक्रॉस हो जाता, हमारा काम मस्त सा चलता, कोई insulator में कोई दिक्कत नहीं आती, लेकिन इसके लिए string efficiency का 100% होना जरूरी था।
पर यहाँ पे string efficiency मान के चलते हैं सत्तर परसेंट है, बहुत ही पुअर है। तो ऐसे केस में क्या होगा, नीचे वाले पे हो जाएगी पचास के वी वोल्टेज और ऊपर वाले पे हो जाएगा पच्चीस के वी वोल्टेज। एक जस्ट एन एग्जांपल ले रहा हूँ, कोई बहुत मैंने कैलकुलेशन नहीं की है, एक जस्ट एन एग्जांपल। तो नीचे पचास ऊपर पच्चीस। अब ऐसे केस में क्या होगा, अभी हमने पीछे सीखा था ये वाला अंडर यूटिलाइज, ये वाला ओवर यूटिलाइज, नीचे वाला, ठीक है। अब ये जो ओवर यूटिलाइज हो रहा था वो तो तब भी सही था, पर ओवर यूटिलाइज इतना ज़्यादा हो गया, पचास के वी हो गया, जो कि इसके ब्रेकडाउन वोल्टेज को एक्सीड कर गया। तो ऐसे केस में क्या होगा, ये जो नीचे वाला insulator देख रहे हो इसके पंचर के चांसेस हो जाएंगे और ये पंचर हो जाएगा इस तरीके से, ये ब्लास्ट हो जाएगा। ब्लास्ट मतलब इन द सेंस पंचर हो जाएगा। पंचर मतलब, पंचर का मतलब मैंने ऑलरेडी पुराने लेक्चर में बताया हुआ है, यहाँ पे फिर भी बता देता हूँ कि insulator अपनी इंसुलेशन खो देगा, वो कंडक्टर की तरह बिहेव करने लगेगा। यानी कि ये जो insulator तुमने लटकाए थे तीन, अब वो दो insulator की तरह होने, मानो एक insulator तो कंडक्टर बन गया। अब क्या होगा, यहाँ पे एक और चीज होती है, अब एक insulator जैसे ही पंचर हो गया ये वाला, तो ये एक कंडक्टर बन गया। नाउ कंडक्टर के अक्रॉस तो वोल्टेज ड्रॉप जीरो होता है, तो ऐसे केस में वी थ्री तो गायब हो गया पिक्चर से। अब क्या होगा, ये पूरा का पूरा वोल्टेज जो था ये इन दो में बट जाएगा। तो ऐसे केस में पूरा का पूरा वोल्टेज दो पे जब लगाओगे तो यहाँ पे मान के चलते हैं पचास के वी आ गया और यहाँ पे चालीस के वी आ गया। अब ऐसे केस में ये वाला जो पर्टिकुलर था तुम्हारा, ये वाला कैपेसिटर, आ, ये क्या होगा, ये ब्लास्ट हो जाएगा, यानी कि एक ब्लास्ट नहीं होगा, ये सीरीज में ये धाएं से ये भी पंचर हो जाएगा। और जैसे ही पंचर होगा तो पूरा वोल्टेज ऊपर वाले insulator चला जाएगा, तो ये भी भाई पंचर हो जाएगा। तो बिल्कुल सीरीज में पंचर हो जाएंगे, ऐसा नहीं है कि नीचे वाला पंचर हो गया बचे हुए चल रहा है, नहीं, जैसे ही नीचे वाला ओवर स्ट्रेस होकर पंचर होगा सारा का सारा वोल्टेज एक्सीड कर जाएगा सभी insulator में, और धाएं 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 करके सारे insulator पंचर होते चले जाएंगे। तो सारे जैसे ही पंचर हो जाएंगे तो ऐसे में क्या होगा, ये सारे जो कंड-, ये जो कंडक्टर था ये टॉवर के साथ ग्राउंड में टच हो जाएगा और ऐसे में सारा करंट स्पार्किंग की तरह इसमें से होते हुए अर्थ के अंदर चला जाएगा। समझ में आ रही बात ये? तो इसीलिए ये इस केस में क्या होगा, इसीलिए ज़रूरी है कि हम लोग string efficiency को अच्छा रखें, क्योंकि अगर string efficiency पुअर रखोगे तो इसी तरीके का अनइक्वल वोल्टेज डिस्ट्रीब्यूशन होगा, जिससे नीचे वाला ओवर स्ट्रेस और ऊपर वाला अंडर स्ट्रेस होगा। एक भी पंचर हुआ तो कहानी खत्म हो जाएगी। समझ में आ रहा है? तो इसीलिए ये बहुत ज़रूरी है कि हम string efficiency को इंप्रूव रखें, बढ़िया अच्छी string efficiency का इस्तेमाल करें। नाउ ये कैसे इंप्रूव कर सकते हैं, इसको हम चर्चा करेंगे अगले लेक्चर में। नाउ अगर आपको यहाँ तक लेक्चर पसंद आया तो मैं सजेस्ट करूंगा दो लेक्चर देखने के लिए इन्हीं टॉपिक से रिलेटेड। एक, अगर आप जानना चाहते हैं कि Power System में insulator कैसे होते हैं, और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ पोर्सलिन और ग्लास insulator में क्या अंतर है, साथ ही साथ बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट पंचर स्ट्रेंथ और फ्लैश ओवर स्ट्रेंथ में क्या अंतर होता है, तो इसके लिए लेफ्ट वाला लेक्चर देखें। वहीं पे अगर आप जानना चाहते हो कि insulator क्या एक हीरोइक एक्ट भी प्ले करते हैं, तो वो उनका जो हीरोइक एक्ट है, यानी कि जब वो हीरो की तरह वर्क करते हैं, इसके लिए आप देख सकते हो मेरा राइट लेक्चर। तो ये दोनों लेक्चर बड़े अच्छे हैं, मेरे फेवरेट हैं, आप जाके देखें और अपने जो भी रिस्पॉन्स है उसे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। आपने हमें कीमती समय दिया उसके लिए धन्यवाद।